नमस्कार, मैं हूं Manoj Tibrewal Aakash. DD News के इस खास कार्यक्रम Ek Mulaqat में आपका स्वागत है। इस कार्यक्रम में हम हर सप्ताह आपको रूबरू कराते हैं देश की एक जानी मानी शख्सियत से। इस सप्ताह हमारे विशेष मेहमान हैं केंद्र सरकार में सड़क परिवहन और राजमार्ग राज्य मंत्री RPN Singh ji. यूपी के कुशीनगर लोकसभा सीट से पहली बार सांसद बने 45 वर्षीय RPN Singh जी कुशीनगर के एक प्रतिष्ठित राजघराने से ताल्लुकात रखते हैं। राजघराने से आने के बावजूद इन्होंने हमेशा अपने आप को आम जनता से जोड़े रखा। यही कारण है कि जब यूपी में कांग्रेस दुर्दिन में थी तब भी ये लगातार तीन बार कांग्रेस से विधायक बने। RPN Singh जी के पिताजी स्वर्गीय सीपीएन Singh जी भी इंदिरा Gandhi जी के मंत्रिमंडल में मंत्री हुआ करते थे। आज हम RPN Singh जी की जिंदगी के तमाम अनछुए पहलुओं के बारे में आपको विस्तार से बताएंगे। RPN Singh जी, आपका स्वागत है हमारे विशेष कार्यक्रम Ek Mulaqat में। बतौर मंत्री एक साल आपके मंत्रालय की उपलब्धियां क्या रहीं?
ऐसा है Manoj जी, अगर देखा जाए इस 28 मई के शपथ लेने के बाद आज समझिए एक साल भी पूरा होने वाला है। एक साल में हमने जब मंत्रालय में हमने पद ग्रहण किया था तो हमारे जो सीनियर minister हैं कमलनाथ जी ने, उन्होंने एक मार्ग दिखाया था इस मंत्रालय के कि हम 20 किलोमीटर का एक लक्ष्य लेके चलेंगे। आपको बड़ी खुशी होगी जब हम इस मंत्रालय में आए थे तो सिर्फ 2 किलोमीटर सड़कें, 2 से 3 किलोमीटर सड़कें रोज़ाना बढ़ती, प्रतिदिन 2 से 3 किलोमीटर बनती थी, यानी 10 गुना टारगेट था, परंतु एक साल के अंदर अंदर हम 12-13 किलोमीटर का काम करना शुरू कर दिया इस देश भर में हमने।
प्रतिदिन दस गुना ज्यादा टारगेट।
तो एक बहुत बड़ी उपलब्धि रही है। जितनी कॉन्ट्रैक्ट्स हमने इस एक साल में आ, पास किए हैं, इस मंत्रालय में कभी भी इतने कॉन्ट्रैक्ट्स कभी भी स्वीकृत नहीं हुए। एक आपको मोटा मोटी आप समझते हैं क्योंकि लैंड एक्विजिशन, ज़मीन की बड़ी ज़रूरत पड़ती है। पिछले 3 वर्षों में एक थ्री ए थ्री डी होता है, एक तरीका होता है ज़मीन को अक्वायर करने का। पिछले तीन सालों का अगर हिसाब लिया जाए तो हमने तीस हज़ार हेक्टर अक्वायर किया था थ्री ए थ्री डी में। और सिर्फ इस वर्ष, अभी तो एक साल भी पूरा नहीं हुआ है, आपको बड़ी खुशी होगी सुनकर कि हमने इस वर्ष ही सिर्फ तीस हज़ार हेक्टर थ्री ए थ्री डी में कर लिया है। तो आप समझ सकते हैं कि बड़ी तेज़ी हम लाए हैं, पर जो लक्ष्य है, क्योंकि एक साल में ज़मीन सड़क बनाना इतना आसान काम नहीं होता है, जितनी जितनी सड़कें हम अलॉट करेंगे वैसे बीस हज़ार किलोमीटर का काम अगर एक वर्ष में हम अलॉट कर दें तब हम जाके बीस किलोमीटर प्रतिदिन बना पाएंगे। बीस, बीस किलोमीटर का मतलब कि ब्लैक टॉप जो पूरी सड़क बन जाती है।
भविष्य में आप अपने मंत्रालय के सामने किस तरह की चुनौतियां देखते हैं?
देखिए, इस बीस किलोमीटर सड़क बनाने के लिए तमाम दिक्कतें आती हैं, लैंड एक्विजिशन है, यूटिलिटी शिफ्टिंग है, तमाम जगह पैसों की कमी पड़ती है, तमाम तमाम समस्याएं। उन समझ उन सब समस्याओं को लड़ते हुए, जूझते हुए वो जो लक्ष्य हमने लगा है, जो टारगेट हमने रखा है, मुझे लगता है कि अगले वर्ष तक हम उस 20 किलोमीटर प्रतिदिन तक पहुंच जाएंगे। जो मुझे समझता हूं कि लोग बोलते हैं सरकार में कोई काम ही नहीं होता है, बहुत धीरे गति होती है, पर 10 गुना इतने जल्दी बढ़ा देना, आप खुद उसका अंदाज़ा लगा सकते हैं।
लेकिन एक चीज़ में बीस किलोमीटर का जो प्रतिदिन का आपने लक्ष्य रखा है, ये अभी तक पूरा नहीं हो पा रहा है।
देखिए, कोई भी सड़क बनाने के लिए ब्लैक टॉप जिसको बोलते हैं फिनिश तक, देखिए उसको बनाने में ही कोई ऐसा तो है नहीं कि हम जादू की छड़ी घुमाएंगे और सड़कें बनने लगेंगी। उसके लिए हमें अलॉट करना पड़ेगा बीस हज़ार। मैंने तो बताया कि पिछले साल, पिछले वर्ष हमारे मंत्रालय के जो पिछला वर्ष बीता है, सिर्फ आठ कॉन्ट्रैक्ट्स गए थे। सिर्फ इस वर्ष छः गुना, छः गुना मैं बोलता हूँ, लगभग पचास कॉन्ट्रैक्ट सड़कों का हम अभी दे चुके हैं। तो जब तक उसमें तेज़ी नहीं आएगी,
इसका श्रेय किसको देते हैं? टीम वर्क को?
मैं तो अपने अपने जो सीनियर minister हैं उनको और पूरे मंत्रालय को बधाई देता हूं कि हम सब ने मिलकर जो उन्होंने एक टारगेट रखा उसके तरफ हम चल रहे हैं, तेज़ी से चल रहे हैं। और जो सबसे अच्छी बात है कि सिर्फ उन प्रांतों में नहीं काम कर रहे हैं जहां ऑलरेडी प्रगति हुई। जहां मैं जिस इलाके से मैं आता हूं, पूर्वांचल जो पिछड़ा हुआ माना जाता है, मा, माना जाता है, बिहार में जहां आज तक भी कहीं सड़कें अलॉट नहीं होती थी, मध्य प्रदेश, इन झारखंड, इनको पिछड़ा हुआ इलाका मांगा माना जाता था, यहाँ भी हमने बड़ी तरक्की की है और बहुत तेज़ी से सड़क का काम करवा करवा रहे हैं।
बेहद पिछड़ा इलाका है।
तो आप देख सकते हैं कि एक ऑलराउंड जो प्रधानमंत्री जी ने एक आ, कहा था कि इंक्लूसिव ग्रोथ, सबको साथ ले चलने कर आगे बढ़ने का काम, हमारा मंत्रालय उसमें बखूबी काम कर रहा है।
RPN Singh ji, सड़क निर्माण के लिए पीपीपी यानी कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जरिए आप लोगों ने पैसा जुटाने की कोशिश की थी, लेकिन अब तक इसके नतीजे कुछ खास दिख नहीं रहे हैं।
देखिए Manoj जी, अगर पीपीपी मॉडल के वजह ही से आज आज हमने कम से कम पाँच हज़ार किलोमीटर सड़कें इस साल जो हमने ठेका दिया है, वो पाँच हज़ार सड़कें ज़्यादातर अस्सी परसेंट पीपीपी मॉडल पे है। उसमें ये होता है कि टोल टैक्स के माध्यम से लोगों को उसका आ, पैसा देना पड़ेगा। तत्काल सौ फीसदी पैसा सरकार को नहीं लगाना पड़ता है, बीस से चालीस परसेंट ही पैसा लगाना पड़ता है। बाकी जो प्राइवेट पार्टनरशिप है में जो हम काम करते हैं वो लोग इसमें पैसा लगाते हैं।
एनएचएआई पर एक आरोप लग रहा है RPN Singh ji, जो आपके मंत्रालय की सड़क परिवहन और राजमार्ग मामलों की संसदीय समिति है, इसका कहना है कि जो सड़क परियोजनाओं के लिए जमीन का जो मुआवजा दिया जाता है, इसमें एनएचएआई तय दिशा निर्देशों का ठीक तरीके से पालन नहीं कर रही है, सच क्या है?
सड़क जैसे आपको बताता हूँ, हम लैंड एक्विजिशन यूनिट्स बनाते हैं Manoj जी। हर जगह आप देखें लैंड जो ज़मीन का वैल्यूएशन है, जो ज़मीन का पैसा का जो जितना हमें देना है, वो प्रदेश सरकार का काम होता है। हम प्रदेश सरकार बताएगी कि अगर कहीं भी हम ज़मीन लेते हैं, लैंड एक्वायर करते हैं, तो वहाँ स्टेट स्टेट हमको बताती है कि इस ज़मीन के लिए इतना मुआवजा देने की ज़रूरत है। अगर उसमें कुछ हम समझते हैं कि बहुत ज़्यादा है तो आर्बिट्रेशन होता है। तो हमने तो कोशिश किया है कि हमारे यहाँ तो हमारे तरफ से तो इसमें कोई दिक्कत है नहीं साहब।
Singh साहब, एक चीज़ बताइए कि टोल टैक्स की जो नीति है, इसको आप किस रूप में लेते हैं?
जी,
क्या इसमें किसी तरह के संशोधन की जरूरत देखते हैं आप?
देखिए इसमें क्या है कि तमाम टोल टैक्स देने में क्या आपको भी परेशानी होती है, हम सब
बड़ी बड़ी कतारें लगती हैं, आप किसी भी राष्ट्रीय राजमार्ग पर चले जाइए,
को नहीं, उन चीज़ों को तो तेज़ करने के लिए इसीलिए तमाम और लोगों को भी दिक्कतें आए हैं, कितने पैसे देने पड़ते हैं। 2008 में टोल टैक्स रिव्यू हुआ था और फिर नया toll tax, national toll tax की पॉलिसी बनी थी, पर इतनी जल्दी हमने देखा कि उसमें कुछ दिक्कतें, कुछ चीज़ें रह गई थी, तो हमने इसको फिर रिव्यू करने का डिसीजन लिया है और नए टोल पॉलिसी लेके आ रहे हैं। और उसमें हम तमाम लोगों से, संसद में भी इस पे बात हुई है, लोकसभा के साथ।
क्या जो सोच रहे हैं उसमें क्या क्या, किन बिंदुओं पर विशेष तौर पे सोच रहे हैं?
देखिए, हमारी बिल्कुल, हमारा बिल्कुल खुला उसमें अंदाज़ है, सबकी बात हम सुन रहे हैं, जो पॉसिबल है, जितना चीज़ हम ले सकते हैं, जो आज तक हमें दिक्कतें आए, उन सब का हम समीक्षा कर कर एक रिव्यू करके एक ऐसी टोल पॉलिसी लाना चाहते हैं जो सबके लिए लाभदायक हो।
जी RPN Singh ji, तो अभी तक हमने RPN Singh ji से जानी उनके मंत्रालय के कामकाज के बारे में तमाम जानकारियां। अभी लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद लौटेंगे तो इनसे पूछेंगे कुछ राजनीतिक सवाल।
मैं तो सीधी सीधी बात करने वाला आदमी हूँ कि जिस जगह पे सत्य है वहाँ खुदा है, जिस जगह पे अहिंसा है वहाँ ईश्वर है।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। हम बात कर रहे हैं RPN Singh ji से। RPN Singh ji, कम उम्र में राजनीति का अच्छा तजुर्बा है आपके पास। तीन बार विधायक, सांसद और मंत्री, इसके अलावा यूपी में यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष और राष्ट्रीय कांग्रेस में सचिव जैसी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी, कैसे संभव हो पाया यह सब?
देखिए, ये तो मेरा भाग्य है, मैं कहूँगा। हमेशा मैं राजनीति में आया, जब मैं, मेरे पिताजी का देहांत हो गया था तो मैं वापस पडरौना जाके रहने लगा। वहाँ के लोगों का, उनके दुख के साथ मैं जुड़ा, उनके साथ आप समझते हैं मैं 90 में वापस राजनीति में आया उत्तर प्रदेश में। 90 में कांग्रेस का, 1990 में कांग्रेस का राज्य समाप्त हो चुका था और ख़त्म हो गया था उस समय।
राज समाप्त होने की तरफ अग्रसर था काफी तेजी से 89 के बाद।
आखिरी 89 के इलेक्शन के बाद कांग्रेस का समाप्त हो गया था। लोगों ने वहाँ, मैं राजनीति में आना नहीं चाहता था क्योंकि मेरे परिवार का एक सेवा की भावना उस इलाके में रही है। लोगों ने कहा कि आपको राजनीति की ओर आना चाहिए और मैंने कांग्रेस को इसलिए चुना क्योंकि मेरा परिवार हमेशा कांग्रेस में रहा और सिर्फ इसलिए नहीं रहा क्योंकि जो मेरी सोच मेरे परिवार या मेरी रही है कि एक ऐसी पार्टी है जो सबको साथ लेके चलती है, इसलिए कांग्रेस में हमने अपनी राजनीतिक जीवन शुरू किया और आज मैं खुश हूँ कि ऐसी पार्टी के साथ मैं जुड़ा जो सचमुच में इस देश की जनता को सेवा की भावना से कार्य करती है।
भगवान बुद्ध की महापरिनिर्वाण स्थली होने की वजह से आपका संसदीय क्षेत्र कुशीनगर पूरी दुनिया में विख्यात है, प्रसिद्ध है। आपके संसदीय क्षेत्र के लोगों को आपसे काफ़ी अपेक्षाएं हैं, क्या योजनाएं हैं आपके पास उनके विकास के लिए?
देखिए, मैंने तो तमाम, जब मैं चुनाव लड़ता हूँ तो मैंने हमेशा उनको एक ही वादा किया है कि ईमानदारी से उस क्षेत्र के लिए विकास का कार्य करूँगा। कि राज्य मंत्री, राज्य, राष्ट्रीय राजमार्ग का मंत्री बना तो आप अगर पडरौना जाएंगे साल, एक साल में तो देखेंगे तमाम सड़कें मेरे लोकसभा में बन रही हैं। आज तक पडरौना बड़ी लाइन, रेलवे लाइन से नहीं जुड़ा था। ममता बनर्जी का धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने पडरौना को बड़ी लाइन से जोड़ने का इस बार निर्णय लिया। तमाम ऐसे कार्यक्रम, मूलभूत समस्याओं से जो चीज़ें कमी हैं, उन सब चीज़ों से अपने जनपद को भी विकास की ओर अग्रसर करने का कार्य कर रहा हूँ।
आपका संसदीय क्षेत्र पूर्वी उत्तर प्रदेश में आता है। पूर्वी उत्तर प्रदेश में इस समय गरीबी और बेरोजगारी चरम पर है। वजह है सारे कल कारखाने बंद हैं। आपके संसदीय क्षेत्र में पाँच में से जो चार सरकारी मिले हैं वो बंद हैं। आखिर कैसे पूर्वी उत्तर प्रदेश की गरीबी और बेरोजगारी दूर होगी?
देखिए, मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर पूर्वांचल को आगे अग्रसर करना है, किसी भी क्षेत्र को आगे करना है, तो मैं समझता हूँ कि सबसे ज़रूरी है इंफ्रास्ट्रक्चर। इसीलिए मैं समझता हूँ कि जैसे जो मंत्रालय डॉक्टर मनमोहन Singh जी ने और सोनिया Gandhi जी ने मुझे दिया है, ये एक ऐसा मंत्रालय कम से कम पूर्वांचल में तो मैं ज़िंदगी एक इंफ्रास्ट्रक्चर की तरफ से, एक कहावत अमेरिकन प्रेसिडेंट ने कहा है कि अमेरिका इसलिए अमेरिका अमीर नहीं है क्योंकि अमेरिका के पास अच्छी सड़कें इसलिए नहीं है क्योंकि अमेरिका के पास पैसा है। अमेरिका के पास इसलिए पैसा है क्योंकि उसके पास अच्छी सड़कें हैं। सड़कों का मतलब सिर्फ गाड़ियों का आवागमन से नहीं होता है, वहाँ के ट्रेड से मतलब होता है। मैं आपको एक बहुत छोटी सी कहानी बताता हूँ साहब। हमारे यहाँ लीची होती है, हमारे जहाँ आता हूँ, मेरा खुद लीची का बाग है। क्योंकि लीची आप जानते हैं बहुत जल्दी समाप्त हो जाता है, नष्ट हो जाता है। अगर आप बड़े मार्केटों पे जा सकते, पहले हमारी लीची गोरखपुर तक पहुँचते पहुँचते ख़राब हो जाती थी क्योंकि सड़कों की आवागमन ठीक नहीं था। आज वही लीची हम ज़्यादा दूर तक ले जाते हैं तो जिसके लिए हमें दस रुपया मिलता था, आज उसी चीज़ के लिए बीस रुपया मिलता है। तो आप समझ सकते हैं कि सड़क सड़क किस तरह हर चीज़
निश्चित तौर पे सड़क विकास में बड़ी अहम भूमिका निभाती है।
हम वहाँ रेलवे हो, तमाम और कार्यक्रम हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस भी हम ले जाना चाहते हैं। पूर्वांचल में केंद्र विद्यालय हों, सेंट्रल स्कूल्स हों, वहाँ अगर आप देखें पूर्वांचल का नाम इस सिर्फ इस देश में नहीं विदेशों तक है। अगर वहाँ सचमुच में अगर किसी चीज़ की कमी है तो शिक्षा की है। तो मेरा एक योगदान उसमें भी एक मैं कोशिश करूँगा कि पूर्वांचल में एक शिक्षा और इंफ्रास्ट्रक्चर जो सबसे ज़रूरी चीज़ है, उस एक हिस्सा मैं भी हूँ, तो मैं चाहूँगा कि पूर्वांचल।
निश्चित तौर पे पूर्वांचल के विकास के लिए आप काफ़ी प्रयास कर रहे हैं, लेकिन पूर्वांचल की एक और बड़ी समस्या है इंसेफेलाइटिस। हर दूसरे साल ज़बरदस्त तरीके से कहर बरपता है इंसेफेलाइटिस का, सैकड़ों बच्चे मरते हैं। आपके नेता Rahul Gandhi जी भी गोरखपुर मेडिकल कॉलेज का दौरा कर चुके हैं, लेकिन अभी तक प्रभावी निदान नहीं हो पाया है। समस्या कहाँ आ रही है?
देखिए, उसमें हमारे हेल्थ मंत्रालय ने तमाम वैक्सीन्स और तमाम स्पेशल पैकेजेस गोरखपुर उस इलाके के लिए दिए हुए हैं। उसमें कुछ अपने लोकल लेवल पे कोई बिटवीन सेंट्रल स्टेट में कोई लेके मैटर है तो, पर केंद्र सरकार ने इंसेफेलाइटिस लेके, और Rahul Gandhi जी जब पहले शुरू शुरुआत में हुआ था उस समय भी उन्होंने बात करी थी कि इंसेफेलाइटिस के लिए केंद्र सरकार के लिए जो कार्य होगा उसको करने की कोशिश की जाएगी। और मैं आपको विश्वास दिलवाता हूं कि केंद्र सरकार पे जो जितना हो सकेगा वो इंसेफेलाइटिस के लिए करने का कार्य ज़रूर करेगी।
राज्य सरकार की तरफ से कोई दिक्कत आ रही है?
देखिए, अब हेल्थ मंत्रालय तो मेरे पास है नहीं, अब मुझे लगता नहीं है देखिए किसी बच्चों की जानों के बारे में ना तो प्रदेश सरकार उसमें हिला हवाले करेगी ना तो केंद्र सरकार करेगी, परंतु अगर कुछ इसमें है तो दोनों को मिलकर इसमें आगे आकर और इसको करना चाहिए। और केंद्र सरकार तो पूरा सहायता उस मसले में दे रही है। कुछ वैक्सीन्स को लेकर मुझे लगता है कुछ दिक्कत है, मैं इस चीज़ को स्वयं दिखवा रहा हूँ क्योंकि अब समय आ रहा है तो उससे पहले वैक्सीनेशन हो जाना बहुत ज़रूरी है।
एक और बड़ी समस्या है इंसेफेलाइटिस के अलावा पूर्वी उत्तर प्रदेश की गोरखपुर का खाद कारखाना।
तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा Gandhi जी ने यहाँ पर गोरखपुर में खाद कारखाने की स्थापना इसलिए की थी कि यहाँ की बेरोजगारी दूर हो सके, लेकिन 20 साल से यह खाद कारखाना बंद है। यहाँ की जनता क्या आपसे उम्मीद करे, क्या यह कारखाना दोबारा चालू हो पाएगा?
देखिए, उसमें तो मैंने श्रीकांत जैना जो हमारे मंत्री हैं केमिकल फर्टिलाइज़र्स के हमारे पार्टी को, उनको भी मैंने पत्र लिखा है। उनका भी जवाब आया है कि वो प्रदेश सरकार से इस चीज़ पे बातचीत कर रहे हैं। बेसिक प्रॉब्लम जो गोरखपुर कारखाना को चलाने के लिए कि जब तक वहाँ गैस उपलब्ध नहीं होगी, जहाँ तक हमने पैरवी हाँ, गैस जब तक उपलब्ध नहीं होगी तो उसे चलाना एक थोड़ी दिक्कतें आ रही हैं।
एलपीजी गैस की
केंद्र सरकार पर मैं दबाव बनाते रहूँगा और हम हाल में जल्दी पूरा पूर्वांचल के सांसद हम सब मिलके प्रधानमंत्री जी पे भी कहेंगे कि इस पे कुछ ना कुछ तत्काल एक्शन लेना चाहिए। पर आपको मैं बताना चाहता हूँ कि अभी पैरवी हमने की थी जयराम रमेश जी के साथ और जो गोरखपुर में ताल है उस पर 124 करोड़ के से सफाई और एक जो सपना था
रामगढ़ ताल परियोजना,
परियोजना का, उसको स्वीकृत करवाया है हमने यहाँ से। तो मुझे लगता है गोरखपुर के लिए कुछ तो कार्य कार्य शुरू किया जाए।
RPN Singh ji, आपकी पार्टी दो दशक से यूपी में सत्ता से बाहर है, कौन से कारण आप जिम्मेदार मानते हैं? कैसे पार्टी आपकी दोबारा सत्ता में आएगी यूपी में?
देखिए, एक तो जैसे आपको मालूम है कि दो दशक में एक जाति और धर्म की जो राजनीति उत्तर प्रदेश में हुई और उत्तर प्रदेश विकास से वंचित रह गया और इस तरह का जहर जाति और धर्म का उत्तर प्रदेश में चला कि किसी ने विकास की ओर बिल्कुल ध्यान ही नहीं दिया। उसमें किस तरह की पिछड़ापन उत्तर प्रदेश में रहा इन दो दशकों में, इसको मुझे आपको बयां करने की ज़रूरत नहीं है। Rahul Gandhi जी ने और केंद्र सरकार पिछले यूपीए वन ने जो कार्य गांव और गरीब के लिए किए, उससे एक हलक सी जगी है जनता में और उन्होंने आज कांग्रेस की ओर देखना धीरे-धीरे शुरुआत किया है। अभी बड़ी लड़ाई आगे है और कांग्रेस पार्टी, हम सब, Rahul जी ने भी बहुत समय उत्तर प्रदेश में दिया है, एक अलग नौजवानों में भी जगाने की कोशिश की है कि आइए हम सब आके मिलकर देश का भविष्य उज्जवल बनाएं। सिर्फ देश का नहीं, हम सब भी अपना भविष्य उज्जवल बनाएं।
अक्सर आरोप लगता है कि जो केंद्र सरकार के तमाम मंत्रालयों की योजनाएं हैं वो राज्य ठीक तरीके से लागू नहीं करते। आपके गृह राज्य यूपी में क्या हाल है केंद्रीय योजनाओं का?
देखिए, जहाँ तक अब मैं अपने अपने मंत्रालय की बात करता हूँ कि वहाँ तो हमारा काम होते रहा है, पर जहाँ तक हम मैं अपने ज़िले में मैंने नरेगा हुआ, इन सब में अपने ज़िले में मैंने अभी बैठक की थी इंदिरा आवास योजना में, इससे जनता बिल्कुल जो इसका हमारा लक्ष्य है उससे बहुत दूर परे है।
नरेगा हुआ और तमाम इंदिरा आवास योजना, हाँ।
जनता बहुत दूर, इससे उनको फ़ायदा जो होना चाहिए बिल्कुल नहीं हो पा रहा है। मुझे लगता है ये एक बहुत बड़ा फेलियर प्रदेश सरकार का रहा है।
आप जब सांसद बने तो आपके विधायक की सीट पर उपचुनाव हुए। बसपा के दिग्गज नेता, वहाँ के प्रदेश अध्यक्ष स्वामी प्रसाद मौर्य आपकी माताजी के खिलाफ चुनाव लड़े थे। आपकी माताजी चुनाव हार गई वहाँ पे, कारण क्या मानते हैं?
देखिए, एक तो ये था कि मैं अभी सांसद, संसद में चुना था, मंत्री बन गया था। उसके बाद देखिए, कोई भी सरकार, सिर्फ मेरे पडरौना विधानसभा सीट के बारे में बात नहीं करूंगा, अगर पूरे उत्तर प्रदेश में देखा जाए जितने बाय इलेक्शन हो रहे हैं उसमें जिस तरह का सरकारी तंत्र इस्तेमाल किया जा रहा है और धन का उपयोग किया जा रहा है, इसको मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, पूरा उत्तर प्रदेश जानता है। और अब जो रिज़ल्ट है उसके लिए तो मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ, मेहनत और करेंगे, पर जब जनरल इलेक्शन होगा मैं चाहूँगा कि जब तंत्र नहीं होगा और इतने पैसे का दुरुपयोग नहीं होगा, जनता निर्णय जो सही होगा वो ज़रूर लेगी।
RPN Singh जी, आप कांग्रेस महासचिव Rahul Gandhi जी के काफ़ी नज़दीक माने जाते हैं। आप युवा हैं, Rahul Gandhi जी भी युवा हैं, बड़ी संख्या में भी युवाओं को जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। कौन सी ऐसी बात है जो आप उनमें बेहद खास देखते हैं? अन्य नेताओं की तुलना में Rahul Gandhi के बारे में क्या सोचते हैं? कौन सी बात ज़्यादा प्रभावित करती है उनकी आपको?
कि Rahul Gandhi जी में तमाम ऐसी क्वालिटीज़ हैं जो उन्होंने जनता के साथ जुड़ने की बात की और एक सरल ज़िंदगी, सिंपल लिविंग हाई थिंकिंग की बात जो उन्होंने एक अपनी ज़िंदगी में दिखाई है। जिस तरह वो गरीबों के बीच में जाते हैं, जो कहते हैं उस पर उठते हैं, उसी चीज़ पर रहते हैं। एक आदमी एक सरल ज़िंदगी से करके एक आदमी को इस देश को आगे जो ले जाने की कोशिश कर रहा है, मुझे लगता है ये Gandhi परिवार का एक ट्रेनिंग से ही इन लोगों को रहता है। और इसलिए मेरा परिवार हमेशा कांग्रेस पार्टी के साथ तो रहा और Gandhi परिवार को हमेशा एक सम्मान की नज़र से एक ऐसे नेतृत्व के समय में देखा जो नेता लायक सचमुच हो सकता है, इसलिए हमें उसके उनके तरफ हमेशा हम लोग साथ जुड़े रहे।
उत्तर प्रदेश में कांग्रेस की समस्या जो नज़र आती है, हम लोग जब जाते हैं कि पार्टी में वहाँ गुटबाजी ज़्यादा है, कार्यकर्ता कम है, नेता ज़्यादा है। क्या मानते हैं कैसे उत्तर प्रदेश में संगठन मजबूत होगा?
मैं तो इस चीज़ को नहीं मानता साहब, सब कार्यकर्ता ही हैं। नेता तो मीडिया किसी को, किसी को भी मीडिया बना दे, हम तो एक कार्यकर्ता के रूप में काम करते हैं, कार्यकर्ता के रूप में हमने काम करना शुरू किया था और आज भी अपने को कार्यकर्ता कांग्रेस पार्टी का मानते हैं। परंतु क्योंकि जैसे कि मैंने कहा था कि जाति और धर्म की राजनीति में उत्तर प्रदेश इतना उलझ गया था कि कांग्रेस की जो बात सबको साथ ले चलने की बात करी गई थी और सबको एक सूत्र में बांधकर विकास की ओर अग्रसर करने की जो बात की थी, वो लोगों को इस जाति और धर्म के मामले में ये शायद आवाज़ बहुत कम हो गई थी। पर अब फिर जनता ने उस तरफ आवाज़ देखी है और मुझे लगता है कि जैसे कि mp चुनाव के बाद एक बहुत अच्छा रिस्पॉन्स लोगों का मिला है। मुझे लगता है कि कांग्रेस अब मजबूती की ओर उत्तर प्रदेश में बढ़ रही है।
राजनीति में जो भ्रष्टाचार है वो कैसे मिट सकता है?
ये तो पर्सनल चॉइस है साहब, और मैं चाहता हूँ इसमें नेता अगर भ्रष्ट है तो उसको नहीं दे, जनता को उस चीज़ को देखना चाहिए। जनता को भी इस समय आगे आना पड़ेगा। मैं लोग बोलते हैं,
बड़ी बात आप कह रहे हैं, लेकिन क्या ऐसा नहीं लगता कि राजनीतिक दलों को जो दागी किस्म के लोग हैं उनको जो है अपना प्रत्याशी नहीं बनाना चाहिए?
मैं तो कांग्रेस पार्टी ने हमेशा कोशिश की है, पर मैं कहता हूँ कि जनता को भी सामने आना पड़ता है।
एक बड़ा अहम सवाल आपसे पूछूंगा, युवाओं से जुड़ा हुआ है। राजनीतिक घराने से यदि कोई व्यक्ति जुड़ा है, आम लोग मानते हैं कि राजनीति में वही व्यक्ति सफल हो सकता है यदि कोई राजनीतिक घराने से जुड़ा हो या फिर किसी के पास धन बल हो या बाहुबल, क्या मानते हैं आप?
नहीं, मैं इस चीज़ से बिल्कुल सहमत नहीं हूँ। तमाम लोग इस संसद में आए हैं जो नौजवान हैं, जिनके परिवार के लोग राजनीति में नहीं रहे हैं और ना तो धन है ना तो बल है, तमाम नौजवान ऐसे आए हैं। और मैं समझ सकता हूँ कि ये कहना कि हो सकता है कि कुछ लोगों के परिवार के लोग राजनीति में रहे हों, पर तमाम लोगों के परिवार के लोग राजनीति में हैं, पर उनके परिवार से कोई राजनीति में नहीं आ पाया। ऐसा तो नहीं है कि मेरे पिताजी ने मुझे चुन दिया हो, मुझे कुछ काम करना पड़ा और मैं राजनीति में मैं तमाम काम किया हूँ तभी तो चुनाव जीता हूँ।
मतलब आपके कहने का मतलब आम आदमी भी आज भारतीय राजनीति में सफल हो सकता है।
मैं तो कांग्रेस में आपको तमाम ऐसे लोगों का नाम बता सकता हूं जो बहुत सफल हैं। हमारे अभी सांसद और मंत्री मेरे साथ हैं, प्रदीप जैन जी हैं बुंदेलखंड से, तो वो आ, मेरे साथ विधायक थे और उनके पिताजी राजनीति में नहीं थे और ना उनके पास बाहुबली भी नहीं है, मेहनत करते हैं, जनता के साथ रहते हैं, तो वो भी राजनीति में आगे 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 हैं। अगर आज RPN Singh एक मंत्री हैं या जितिन प्रसाद एक मंत्री हैं, प्रदीप जैन भी मंत्री हैं, तमाम हमारे यु, युवा नेता ऐसे हैं कांग्रेस पार्टी में जो नौजवान हैं और जो उन जिनका परिवार राजनीति में नहीं रहा है। तो मैं समझता ये कहना कि कुछ लोगों को दिखाकर अगर 209 में से आप 50 लोगों को बताएं कि इनके परिवार के लोग हैं, परिवारवाद होता है, हमें उन लोगों को भी देखना चाहिए कि बहुमत के वो लोग हैं जिनके लोग राजनीति में नहीं रहे हैं, जिनके पास बाहुबली भी नहीं है, पर समाज सेवी होने के कारण राजनीति में।
जी RPN Singh ji, तो अभी तक हमने RPN Singh ji से जानी राजनीतिक बातें। अभी लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद आएंगे तो इनसे पूछेंगे कुछ निजी जीवन के बारे में।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। हम बात कर रहे हैं RPN Singh ji से। RPN Singh ji, आपके पिताजी स्वर्गीय सीपीएन Singh जी इंदिरा Gandhi जी के मंत्रिमंडल में मंत्री रहे। उनकी कौन सी बात आपको सबसे ज़्यादा प्रभावित करती है?
देखिए, उनकी बहुत दूर की सोच थी और उन्होंने हमेशा उत्तर प्रदेश, पूर्वी उत्तर प्रदेश और जनपद अपना जो है उसके लिए जो भी आज भी मैं योजनाएं कर रहा हूँ या जो भी मैं आगे बढ़ा रहा हूँ, उन्होंने 1980 में देखी थी। तो मैं समझ सकता हूँ कि इतनी दूर की सोच जिसके साथ साथ हो रहे, और उन्होंने कभी भी ज़िंदगी में कॉम्प्रोमाइज़ करना नहीं सीखा। एक एक बात पे चले तो हमेशा उसी पे चले और हमेशा ईमानदारी का साथ दिया और हमेशा ऐसा लक्ष्य रखा कि सचमुच में विकास ही उनका। इलेक्शन के बारे में उन्होंने कभी भी नहीं सोचा, जो सही समझा उसी को हमेशा किया। बोले जनता अपने आप चुनेगी। राजनीति राजनीति आज के युग में राजनीति ज़्यादा हो गई है, किस तरह मैं आगे रहूं, किस तरह मैं आगे बढ़ूं। राजनीति का मतलब सेवा, एक जो भावना है उसको हम लगता है भूलते जा रहे हैं। वही मूल कारण है क्योंकि हम राजनीति में हैं। अगर वही लक्ष्य को हम भूल जाएंगे तो राजनीति में रहने का कोई मतलब नहीं होता।
बिल्कुल सही कहा। आप अपने जीवन का आदर्श किसे मानते हैं?
मैं अपने पिताजी को मानता हूँ। मैं बहुत छोटे से, मेरे पिताजी ने जिस तरह अपनी ज़िंदगी जी, बहुत मेरे लिए तो अनफॉर्चुनेट रहा कि वो बहुत कम उम्र में, मैं तो 24 साल ही का था जब उनका देहांत हो गया, पर उनके जैसे ज़िंदगी जीना मैं समझता हूँ बहुत मुश्किल है लोगों के लिए। उन्होंने जिस तरह अपनी ज़िंदगी जी, मैं उनको अपना बिल्कुल उन्हीं को अपना सब कुछ मानता हूँ और मैं कोशिश करता हूँ कि उनके जैसे मैं अपनी ज़िंदगी चला सकूँ, बिता सकूँ।
आपकी पढ़ाई कहाँ से हुई RPN Singh ji?
मैं तो देहरादून में बोर्डिंग स्कूल में था साहब। छः साल की उम्र में मैं बोर्डिंग स्कूल में था, वेलम स्कूल है, उसके बाद डून स्कूल में था और कॉलेज मैंने दिल्ली से किया।
राजनीति के अलावा और किन चीज़ों का शौक रखते हैं आप?
देखिए, स्पोर्ट्स में मुझे बड़ा, मैं तो खेलता था जब मैं स्कूल कॉलेज में था, पर आजकल खेलने का तो बहुत कम मौका मिलता है। पर टेलीविज़न पे कोई भी स्पोर्ट्स होता है तो उसको मैं बहुत क्लोजली वॉच करता हूँ अगर समय मिले तो। पिक्चर देखने का भी शौक़ है और किताब पढ़नों किताब पढ़ने से भी मैं किताब बहुत पढ़ता हूँ। तो इन तीनों चीज़ों में शौक़ रहता है, पर राजनीति में इतना दौरे पे रहना पड़ता है, घूमा कि कम समय मिलता है, पर कोशिश करता हूँ इन सब का आनंद उठाना।
अंत में आपसे जानना चाहेंगे कि अगर आप आज राजनीति में नहीं होते तो क्या कर रहे होते?
देखिए, मैं तो जब बहुत कम उम्र का था तो मैंने कहा था कि मैं यूनाइटेड नेशंस में काम करना चाहता हूँ। मेरे पिताजी ने, मैंने अपने पिताजी से जब मैं 16 साल का था तो मैंने कहा था कि यूनाइटेड नेशंस में मैं काम करना चाहता हूँ, परंतु भाग्य ने कुछ और लिख रखा था। आज आपके सामने एक मंत्री की हैसियत में बैठा हूँ, कल क्या मालूम।
बहुत बहुत शुक्रिया RPN Singh ji DD News से बातचीत के लिए। तो ये थे RPN Singh ji, जिन्होंने तमाम मसलों पर खुलकर बेबाकी के साथ अपनी राय हमारे बीच रखी।
RPN Singh ji ने साफ कहा कि राजनीति का मतलब उनके लिए सिर्फ लोगों का विकास है और वे राजनीति के माध्यम से अपनी अंतिम सांस तक लोगों के विकास की लड़ाई लड़ते रहेंगे, चाहे उनकी राह में कितने ही कांटे क्यों न बिछाए जाएं। अगले सप्ताह हम आपसे फिर मिलेंगे अपने विशेष कार्यक्रम Ek Mulaqat में, इसी समय देश की एक और बड़ी शख्सियत के साथ। तब तक हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।